लोटस अर्वेदा इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूं उत्पल चौधरी आज हम बात करेंगे कुट्टे के काट्टें पर तुरंत अपनाए यह प्रात्मिक उप्चार आपको तुरंत मिलेगा दर्थ से आराम तो आई शुरू करते हैं आज का वीडियो लिक्ने उसे ब पालना पसंद करते हैं घर की रखवाली के अलाबा अपना दिल बहलाने के लिए लोगों को कुट्टा पालना पसंद होता है कुछ लोग ऐसे भी हैं जिने कुट्टों से बहुत डर लगता है अपने डर के करणबे उन चगों पर जाना भी छोड़ देते हैं जहां उन्हें को ज्यादा कुट्टे दिखते ऐसे में सूचिए अगर आप पर कोई आवरा कुट्था हमला कर दे तो आप कैसे बचाओ करेंगे कई लोग मानते हैं कि कुट्टे के काटने पर 14 लगते हैं लेकिन यह सिर्फ मितक है क्योंकि कुट्टे के काटने पर आपको केबल 2-3 इंज जोरुत होती है जिससे संक्रमन को फैलने में फैलने से रूका जा सके वहीं डॉक्टर के पास जाने से पहले कुछ प्रात्मिक इलाज करने की जोरुत भी पर सकती है पहले समझे समय पर प्रात्मिक इलाज करना क्यों जरूरी है कुट्टे के काड़ने से कई परिशानियों का सामना करना पड़ता है उन परिशानियों में इंफेक्शन होना रभीश का खत्रा आंत्रिक चोटाना और घरे गाव होना सामिले दरसर कुट्टे के मुँव में बैक्टेरिया होते हैं जो हमारे ब्रैट के जरिये सरीर में प्रविश कर जाते हैं और बिमारिया फैलाते हैं खास तोर पर एस समस्था तब होती है जब इसकीन शील जाए या खून बहने लगे कुट्टे के काटने पर प्रात्मी के लिए आज कैसे करें कोशिस करें कि आप जल से जल डॉक्टर के पास जाकर इंजेक्शन लगवाएं इससे आप इंफेक्शन फैलने से रोक सकते हैं घाओ के पास एक साफ तोलिया रखें जिससे infection को फैलने से रुका जा सके इसके बाद आप घाओ को धिरी धिरे साफ करें तुरंत घाव की सफाई करें कुट्य के काड़ने के बाद देरी ना करते हुए जल से जल घाव साफ करें इसके लिए आपको हल्दी के पानी से प्रवाबित इस्तान पर धुए हल्दी में एंटी फंगर और एंटी बैक्टरियल गोड़ होते हैं इससे संक्रमन को फैलने से र रुका जा सकता है मरहम पट्टी के लिए घाव पर एंटीबायोटिक क्रीम का इस्तिमाल कर सकते हैं एंटीबायोटिक लगाने के बाद घर को घाव को खाली न छोड़े अब इस पर अलकी पट्टी करें और तुरंत डॉक्टर के पास पहुचे तो यह था हमारा आज का वीडियो आगर आपको कुट्ता काड़ता है तो आपको प्रात्मिक उप्चार आप खुद आप कर सकते हैं उसके बाद डॉक्टर के पास जा करके इंजेक्शन ले सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो लाइक करना मत भूलीगा धन्माद